सबको मेरा दिल से नमस्कार। जगत कि रचना का और एक टॉपिक में मैं आपको स्वागत करता हूं। आज का टॉपिक है उत्पत्ति आठ का बीस। यहाँ लिखा गया है, नोह ने परमेश्वर की उद्देश्य में एक वेदी तैयार किया। नोह क्यों? क्या उनकी बेटा लोग नहीं थे? जरूर थे। सिर्फ नोह ने वेदी तैयार किया। वेदी तैयार करने के लिए परमेश्वर जहाँ कोई आदेश नहीं देते हैं, नोह अपनी मर्जी से यहाँ ये करते हैं। यहाँ मन को एक सवाल आता है, नोह कैसे अकेला ये वेदी को तैयार किया? कुछ ज्ञानी लोग ये कहते हैं कि उनकी बेटा ने बेटों ने उनको वेदी तैयार करने के लिए मदद किया था। नोह उस वेदी के ऊपर बलिदान किया। नोह जिस प्राणी को बलिदान किया वो सब शुचि था, मतलब पवित्र था। कैसे? क्योंकि परमेश्वर ने उन सब का शुद्ध के रूप में गिनती की थी। क्योंकि परमेश्वर पवित्र है वो कभी भी अशुद्ध चीज को ग्रहण नहीं करेंगे। अगर नोह की शुचि यानी शुद्ध प्राणियों को बलिदान किया, हम आज उस प्रजाति का प्राणी कैसे देख रहे हैं? सब कुछ समाप्त हो गया होता। मेरे प्रियो, नोह सारे शुचि प्राणियों को बलिदान नहीं किया था, वो कुछ प्राणियों को बलिदान किया था। जहाज के अंदर सात सात शुचि प्राणी थे। अगर शुचि प्राणी दो दो होते तो नोह बलिदान नहीं कर पाते। Parmeswar ki Bachan को इसे सुनने के लिए इसी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। फिर मिलेंगे और एक एपिसोड में। धन्यवाद।